अब आइए भाग दो में औरंगाबाद विधानसभा क्षेत्र के लोक उम्मीदवार संजीव नारायण के बारे में विस्तृत जानकारी लेते हैं कि किन कारणों से क्यों औरंगाबाद विधानसभा क्षेत्र में श्री संजीव नारायण को लोक उम्मीदवार बनाया गया है।
राजनीति में केवल धनबल का प्रयोग करके धनबल कमाया जा रहा है और हम लोग चाहते हैं कि राजनीति पैसा बनाने का मशीन नहीं है, सेवा के लिए राजनीति में लोग आएँ और सेवा और फकीरी की स्थापना के लिए हम लोग औरंगाबाद विधानसभा में प्रयोग कर रहे हैं। और हम लोग यहाँ चाहते हैं, जैसे हम हमारे दिल में पीड़ा होती है जब हम देखते हैं कि केवल भाषण दिया जाता है और युवाओं के हाथ में रोजगार नहीं है, जबकि करोड़ों करोड़ रुपया प्रत्येक बैंक से लौट के जाता है, युवाओं के रोजगार के लिए आता है, लौट करके चला जाता है। और कोई भी जनप्रतिनिधि जो वर्तमान में है युवाओं के रोजगार की बात नहीं करते हैं। हम चाहते हैं कि जब सरकार पैसा भेजती है तो उस पैसा को का सदुपयोग हो और युवाओं के हाथ में रोजगार हो। आप देखिए अभी लॉकडाउन हुआ, किस तरह से लोग बाहर से आ रहे हैं और ए, कोरोना काल में तो किस तरह से भुखमरी बढ़ी है। तो युवाओं के हाथ में रोजगार हो, किसान के खेत में पानी हो। अब औरंगाबाद का ले लीजिए तो uttar Koyal priyojna जो है उन्नीस सौ बहत्तर की है, पचास वर्ष होने को है। बताइए कोई परियोजना पचास वर्ष में पूरी नहीं होगी। आज जो है देश का संसाधन, समाज का संसाधन का इतना घोर दुरुपयोग हो रहा है। कोई सड़क बनने में दस करोड़ लगता है तो उसका ज़मीन पर उपयोग दो से तीन करोड़ होता है और सात करोड़ बीच में रह जाता है। हम चाहते हैं कि राजनीति में स्थापित ऐसा हो कि जो दस करोड़ है वो ज़मीन पर उतरे। जैसे बूढ़ा बूढ़ी बांध है, उसका उन्नीस सौ अंठानवे में बीस करोड़ का एस्टिमेट था। अब बताइए जिसका बीस करोड़ का एस्टिमेट था उसको हम लोग दो करोड़ से भी कम में बनाएं। अगर सरकार बीस करोड़ हम लोग को दे दे तो हम लोग तो बूढ़ा बूढ़ी जैसा दस डैम बनाए और दस जो मरी हुई नदी है, सूखी हुई नदी है, उसको फिर से बहा दे। जैसे औरंगाबाद और गया जिले को सिंचित करने के लिए बिहार में uttar Koyal priyojna है। अब उन्नीस सौ बहत्तर की परियोजना है, बत्तीस करोड़ में परियोजना को पूरी होनी थी, आज हजारों करोड़ लग गया है। और हम लोग जब लड़े तो सोलह सौ बाईस करोड़ रुपये आया है, लेकिन हम चाहते हैं कि सोलह सौ बाईस करोड़ बत्तीस सौ बाईस करोड़ हो जाएगा और दस साल काम नहीं हुआ तो हर हाल में जल्दी से काम हो। अगर इसका काम पूरा हुआ, कुटकू डैम में फाटक लगा तो एक लाख हेक्टेयर में सिंचाई होगी। और जब एक लाख हेक्टेयर में सिंचाई होगी तो आप सोच सकते हैं कि कितने नौजवानों को रोजगार। खेती से बड़ा कोई उद्योग भारत में नहीं है। नाइन्टी परसेंट लोग औरंगाबाद में खेती पे आ, आ हम चाहते हैं कि उत्तर कोयल का पानी खेत में पहुंचे और खेत में पानी पहुंचने से खेत सोना उगले, युवाओं के हाथ में रोजगार हो जाएगा। आज युवा जो बेरोजगार हैं तो ऐसा नहीं होगा अगर खेत में पानी होगा तो। उत्तर कोयल की बात करते हैं और उसके लिए लड़ते हैं तो लोगों को समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन अब समझ में बात आ गई है लोगों को कि आज जब लॉकडाउन हुआ, आज कोरोना काल में जितने लोग बाहर मुंबई, दिल्ली, पंजाब में जवानी बेच रहे थे और उधर से रोग लेकर के आए हैं, उनको तो गांव में ही रहना होगा और गांव में खेती के सिवा कोई विकल्प नहीं है। दस बीघा जमीन वाला भी बाहर में दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार की नौकरी करने जाते हैं। तो जब खेत में पानी होगा तो सिंचाई होगी, तो ऑब्वियसली कि खेत में पानी होने से खेती होगी और खेती मजबूत होगा तो गांव मजबूत होगा, युवा मजबूत होंगे, किसान मजबूत होंगे। सुंदरगंज जो पुल है वो दो लोकसभा क्षेत्र aurangabad और काराकाट, तीन विधानसभा क्षेत्र को जोड़ने वाली पुल, जोड़ने वाला पुल है, नबीनगर, aurangabad और कुटुंबा। इसके वजह से कोई जनप्रतिनिधि उसमें इनिशिएटिव नहीं लेता था और 120 गांव के लोग परेशान थे। गोकुल सेना के नेतृत्व में हम लोग आमरण अनशन किए। अठहत्तर घंटा तक हम आमरण अनशन पे थे। दस हजार लोग आए और जनबल की इतनी ताकत होती है। aurangabad समाहरणालय के सामने हम लोग का आमरण अनशन चल रहा था और ये aurangabad के इतिहास में पहली घटना है कि हम लोग जमीन पर दरी पर बैठ करके जनबल की ताकत से सभी जनप्रतिनिधियों को झुकाए। aurangabad के विधायक, नबीनगर के विधायक, कुटुंबा के निवर्तमान विधायक वहां आए और डेढ़ डेढ़ करोड़ रुपया लिखे। फिर जिला पदाधिकारी वहां आकर के साढ़े चार करोड़ रुपया दिए। नौ करोड़ रुपया पहली बार ऐसा हुआ कि जमीन पर से लेकर के हम लोग उठे और सुंदरगंज में पुल बना, जिससे 120 गांवों का आवागमन आज बहुत आसानी से होता है, बहुत आराम से होता है। aurangabad विधानसभा में हम लोग का प्रयास होगा कि जो सरकार की योजना है और उसमें जो धन आ रहा है उसका शत प्रतिशत उपयोग हो और शत प्रतिशत पैसा को जमीन पर उतारने के लिए हम लोग एकदम जी जान लगा देंगे। हम लोग का पूरा प्रयास होगा कि पैसा जो मिसयूज हो रहा है, पैसा जो लूटा जा रहा है वो नहीं लूटा जाए और जमीन पर उतरे, ताकि युवाओं के हाथ में रोजगार हो, संसाधन आगे बढ़े और किसानों का उद्धार हो। पूरे पांच वर्षों में वेतन और टीएडीए का पैसा एक रुपया भी हम अपने लिए उपयोग नहीं करेंगे। पूरा का पूरा पैसा जिस दिन वेतन आएगा उसके दूसरे दिन प्रत्येक पंचायत में एक लोक कमेटी बना करके और उस लोक कमेटी को समर्पित करेंगे, दान करेंगे, जिससे कि वहाँ युवा को, यूथ को एम्प्लॉयमेंट में सहायक हो। दूसरा, जब तक उत्तर कोयल का कुटकू डैम में फाटक नहीं लगेगा तब तक प्रत्येक दिन विधानसभा जब चलेगा हम जाएंगे, कुर्सी पे नहीं बैठेंगे, जमीन पे बैठेंगे, ताकि सरकार के संज्ञान में मेरा विरोध प्रत्येक दिन जाए और हर हाल में मेरा प्रयास होगा कि एक वर्ष में काम हो। तीसरा, पूरे पाँच वर्ष जनता के बीच जनता से मांग कर खाएंगे और जनता से मांग करके पहनेंगे। ऐसा नहीं होगा जैसे होता है कि विधायक जी आज क्षेत्र में जा रहे हैं, खबर ये बनेगी कि विधायक जी आज क्षेत्र से अपने घर गए हैं। ऐसा हम लोग चाहते हैं।